नमस्कार, NewsDrum के नए कार्यक्रम कमेंट्री में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं नीरज शर्मा। इस शो में हम रोजाना की बड़ी खबरों पर एकदम निष्पक्ष कमेंट्री करते हैं। अगर आप हमारी कमेंट्री अपने पसंद के टॉपिक पर सुनना चाहते हैं तो हमें हमारे ट्विटर हैंडल thenewsdrum को टैग करते हुए लिख सकते हैं। इसके अलावा आप यूट्यूब वीडियो पर भी कमेंट कर सकते हैं। आज की कमेंट्री में हमारे साथ हैं जाने माने पत्रकार और राजनीतिक विशेषज्ञ शेखर अय्यर जी। शेखर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस शो में।
बहुत बहुत धन्यवाद नीरज जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
27 फरवरी यानी मंगलवार तीन राज्यों में राज्यसभा चुनाव के लिए वोटिंग होने जा रही है, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक। उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सर-, सरकार है, जबकि हिमाचल प्रदेश में Congress और कर्नाटक में भी Congress सत्ता में है। बहरहाल खबर ये आ रही है कि इन तीनों जगहों पर सारे नेताओं की, सारे पार्टियों की, खास करके Congress की नींद उड़ी हुई है, क्योंकि उम्मीद है कि बहुत ही जबरदस्त क्रॉस वोटिंग होगी। शेखर जी, आपका क्या कहना है, आपकी क्या सोच है, आपके पास क्या खबरें हैं कि इन तीनों राज्यों में क्या होने जा रहा है?
देखिए नीरज जी, इस बार 56 वैकेंसीज थे, यानी 56 जगह खाली थे राज्यसभा।
जी।
उस पे 41 जगह पर 41 कैंडिडेट्स इलेक्टेड अनअपोज्ड हो चुके हैं। अब मामला ये 15 सीटों की है। उस 15 सीट पे भी आप देखेंगे हर राज्य में, यानी कर्नाटका हो, हिमाचल हो या आ, आ, कर्नाटक, हिमाचल और जो तीसरा स्टेट है उत्तर प्रदेश हो, देखिए एक दो सीट के लिए बड़ी जबरदस्त लड़ाई हो रही है जिसमें क्रॉस वोटिंग की आशंका बढ़ गई है।
उत्तर प्रदेश से। जी।
इतना तक आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में Congress, ये सपा अपने एमएलए को आज डिनर पे बुलाए थे अखिलेश के यहाँ, उसमें छह सात एमएलए नहीं आए आज।
जी सर, लास्ट जो मैंने सुना था कि 8 थे वो।
ये हाँ, तो वो एक वो शुरू हो गया है। हिमाचल में आप देख लीजिए, वहां जो स्टार कैंडिडेट है वो अभिषेक मनु सिंघवी, जैसे वो अपने नामांकन दाखिल किए बीजेपी की तरफ से, एक पूर्व Congress मंत्री की नाम सामने आया और हर्ष महाजन को कैंडिडेट बना दिया। अच्छा, हर्ष महाजन पूरा का पूरा Congress है और अच्छे उनका मित्र है Congress एमएलए, और वो बड़े कॉन्फिडेंट हैं कि मेरे लिए Congress एमएलए वोट करेंगे।
जी।
अब वोट करेंगे मतलब अभिषेक मनु सिंघवी का खतरे में आ सकते हैं, लेकिन अभिषेक मनु सिंघवी भी कोई रिसोर्सेस पे कोई कम नहीं है, तो इसीलिए वो भी पूरा ताकत लगाएंगे चुनाव में।
बिल्कुल।
अच्छा, आइए अब कर्ना, कर्नाटका में। अच्छा, उत्तर प्रदेश में क्या हुआ है, देखिए जहां पे जो एक्स्ट्रा सीट के लिए जहां पार्टी कोशिश करती है, हमेशा वो कोई बिजनेसमैन या कोई इंडस्ट्रीज को लगा देते हैं।
जी।
जैसे संजय सेठ एक बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट है उत्तर प्रदेश, उनको वो 8 सीट के लिए लगा दिए। कर्नाटका में भी वैसे Congress बहुत सक्षम है, पूरा जीत सकता है, मतलब कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उन्होंने क्या किया है कि एक्स्ट्रा कैंडिडेट दे दिया, वो है पूर्व विधायक, लेकिन बड़े रिसोर्सफुल विधायक है, पी कुपेंद्र रेड्डी को दे दिया है। अब कुपेंद्र रेड्डी सामने आने के बाद केवल उनको चार सी, चार वोट्स की शॉर्टेज है जो वो Congress से तोड़ लेंगे करके चल रहा है।
जी।
अगर ये हो जाए तो सिद्धारामैया का लीडरशिप का बड़ा सवाल आ जाएगा
जी। जी।
कि आप क्या किया आपने। अच्छा, वहां पे कर्नाटका में Congress के कैंडिडेट है आप हमारे अजय माकेन है।
जी।
अच्छा, माकेन का भाई पहले भी वो हरियाणा में हार चुके हैं इसी तरह, तो उसे वो बड़े बड़े थोड़ा वो भी थोड़ा वरीड है भाई कैसा निकलेगा क्या होगा।
उनका टाइम भी खराब चल रहा है सर। Congress के ट्रेजरर हैं और Congress के पास पैसे नहीं है, पार्टी से सब पैसे निकाल लिए इनकम टैक्स ने।
नहीं वो ठीक है, वो तो Congress पार्टी की मामला है, ये तो अपना री इलेक्शन की बात है। राज्यसभा से कैसे आए, राज्यसभा में कैसे आए, और यहाँ पे जाके कुपेंद्र रेड्डी को डाल दिया और कुपेंद्र रेड्डी बड़े कॉन्फिडेंट है।
जी।
तो ऐसे ही अगर आप देखें कि उत्तर प्रदेश हो, कर्नाटक हो या हिमाचल,
तो बेसिकली तीन सीटें फंसी हुई हैं।
तीन चीजें फंसी हुई है जहां पे हाई प्रोफाइल कैंडिडेट्स हैं जिसमें कुछ लोगों को आनंद मिलेगा अगर उनको हरा देते हैं।
जी।
अच्छा, अभिषेक मनु सिंघवी केस में देखे, मैं पहले भी हम लोग डिस्कस किए कि सोनिया को ऑफर था हिमाचल से जीत लड़ने के लिए, लेकिन सोनिया ने हिमाचल से नहीं लड़ी और राजस्थान चली गई।
जी। हम्म।
उस समय कारण यह था कि भाई यहाँ हिमाचल में बड़ा डाउटफुल कैरेक्टर्स है, ये कहीं इन्हीं को ना हरा दे, हरवा दे।
सेफ सीट। तो सर Congress ने अपने वकील को ही सूली पे चढ़ा दिया, यही कहेंगे ना?
नहीं मतलब देखिए, अभिषेक मनु सिंघवी पिछली बार क्या हुआ था, वो पश्चिम बंगाल से Congress candidate with the support of Trinamool आए थे और आज की तारीख में उनके रिले Congress और तृणमूल के रिश्ता तो आप जानते हैं जो जिस बहुत खराब है।
जी। बिल्कुल।
तो ममता का इस बार मैंने जो मेरे सोर्सेज बता रहे हैं, ममता ने कह दिया था अभिषेक मनु सिंघवी को कि अगर आपको पश्चिम बंगाल से दोबारा जीत के जाना है तब आप हमारी कैंडिडेट बन जाइए, तृणमूल के फुल फ्लेज कैंडिडेट।
जी।
ये आधा आधा वाला नहीं चलेगा, आप वहां का हो और यहाँ का हमारी समर्थन ऐसे नहीं हो, आप पूरा हमारा कैंडिडेट बन जाइए, जिसके लिए वो तैयार नहीं थे। यही बात थी कपिल सिब्बल का भी। कपिल सिब्बल भी ममता को अप्रोच किए थे जब उनका टर्म खत्म हुआ था, तब कपिल सिब्बल को यही कहा गया कि आप आना है तो आप हमको सपोर्ट, मतलब हमारी पूरी कैंडिडेट हो जाएगी।
जी।
तो कपिल सिब्बल तैयार नहीं थे, फिर जाके सपा से मदद लेके अभी उत्तर प्रदेश से राज्यसभा के मेंबर है।
सर एक बात बताइए, हमारे दर्शकों को समझाइए कि सबसे पहले तो क्रॉस वोटिंग जब राज्यसभा में होती है तो किसी को पता नहीं चल पाता कि किसने क्रॉस वोटिंग करी है, राइट?
रूल 39 ए ए करके कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स में ये ऐड किया गया था एनडीए के कार्यकाल में, क्योंकि कमेटी रिपोर्ट आई थी।
कि विप कोई पार्टी इश्यू नहीं कर सकता राज्यसभा चुनाव के लिए,
जी।
लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद एक इंसर्शन डाला गया जिसमें डिफेक्शन को रोकने के लिए, क्रॉस वोटिंग रोकने के लिए जो कैंडिडेट नहीं, जो भी एमएलए, क्योंकि राज्यसभा चुनाव में तो पहले हमें समझना चाहिए ये असेंबली के मेंबर्स वोट करते हैं राज्यसभा सदस्य को, तो उसमें ये प्राविधान दिया गया कि जो सुप्रीम कोर्ट ने मोहर भी लगा दी कि वो जाके जो अपनी बैलेट पेपर में हाथ से करवाएंगे, क्योंकि उसमें मशीन्स नहीं है, तो हाथ से जो बैलेट टिक बॉक्स करेंगे वो अपने पार्टी के ऑथराइज्ड एजेंट को दिखाना पड़ेगा।
बिल्कुल सर। जी। अच्छा।
ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये सही है। जब कुलदीप नायर ने इसको चैलेंज किए थे सुप्रीम कोर्ट पे कि भाई ये ये फ्रीडम नहीं है, क्योंकि जब विप नहीं इश्यू कर सकते हैं कैसा है। अब क्या हो गया है कि हिमाचल में देख लीजिए, खुलेआम Congress ने विप इश्यू किया, जो मुझे लगता है लीगल इश्यू बन सकता है, जो हर्ष महाजन चैलेंज भी कर रहे हैं कि जो विप इश्यू आए हिमाचल में उसमें बड़ा स्पेसिफिक है। द विप कहता है कि आप सबको अभिषेक मनु सिंघवी के यही वोट डालना है भाई नेम, मनु सिंघवी का नाम भी मेंशन हुआ है विप में, सब Congress सदस्यों को मनु, अभिषेक मनु सिंघवी को वोट डालना।
जी।
तो इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी ने कहा है भाई ये कैसे आप स्पेसिफिक एक नाम पे कह रहे हो कैंडिडेट को इन्हीं को वोट करना है।
हमने हरियाणा चुनाव में पहले देखा था जब अजय माकन की हार हुई थी, तब भी ये सारे के सारे rules and regulation in place थे, फिर भी हार हो गई। और जिन लोगों ने पार्टी से बगावत की वो आज भी पार्टी में बने हुए हैं।
नहीं, उस केस में क्या हुआ, उन्होंने कलम बदल दी कि राज्यसभा चुनाव में जो इलेक्शन कमीशन आपको जो कलम देते हैं और उसकी जो इंक होती है वो इलेक्शन कमीशन की इंक है, उसी इंक से डालना है।
जी। जी।
लेकिन बीच में किसी ने वो इंक बद, मतलब वो कलम बदल डाली। अब
तो ये पता नहीं चल पाया कि किसने कलम बदला और किसने वोट खराब किए।
नहीं, उसमें तो यही कहा जा रहा था कि भूपेंद्र हुड्डा वो नहीं चाहते थे कि अजय माकन हरियाणा से लड़े, लेकिन Congress हाईकमांड ने तय कर दिया था इन्हीं को कैंडिडेट बनाना है। तो वो जो कलम कैसे बदली उसको लेकर बड़ा सब बोले भाई इंक्वायरी करो, ये करो, वो करो, फिर वो वहीं पर रुक गया मामला, कोई ज्यादा उसमें आगे बढ़ा नहीं।
जी।
बट आप देख लीजिए नीरज जी, बहुत बड़ा साजिश होगा, क्योंकि कोई अंदर जा नहीं सकता, कोई बाहर आ नहीं सकता। अच्छा, या कोई एमएलए कलम बदल दिया हो, वो आप कैसे कहेंगे जब तक वो कोई वीडियो एविडेंस नहीं हो।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
मतलब ये हो सकता है कि एमएलए पे कोई किसी ने जो ऑफिशियल कलम उसको पॉकेट में रख लिया और दूसरा कलम डाल दिया, वही रख दिया जो जो सब लोग सोचेंगे यही कलम है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, आप मुझे एक चीज बताइए, मंगलवार को जो चुनाव होने वाले हैं उन चुनावों में जो भी डिफेक्शन होगा या जो भी क्रॉस वोटिंग होगी, हर टाइम एक ही फॉर्मूला काम नहीं कर सकता है कि आप कलम बदल दें। कल कुछ नया तरीका हमें देखने को मिलेगा या कई, जैसे अभी आपने समाजवादी पार्टी के आठ विधायकों का बताया कि वो डिनर में शामिल नहीं हुए, ऐसे केस में तो एक ही चीज होगी कि वही आठों विधायक ने ब्रेक अवे किया है, इसका मतलब कि उन्होंने साथ के साथ समाजवादी पार्टी छोड़ने का भी मन बना लिया है, या फिर समाजवादी पार्टी उनको निकाल देगी क्रॉस वोटिंग करने के बाद।
बिल्कुल, देखिए कार्रवाई तो करेगी, लेकिन ये भी हो सकता है भाई अभी लोकसभा चुनाव आगे आ रहा है और समाजवादी पार्टी की तरफ से जया बहादुरी फिर जया बच्चन दोबारा कैंडिडेट है और लालजी लाल सुमन वो भी कैंडिडेट है, वो भी पुराने सदस्य है।
जी।
इसके अलावा और एक ऑफिसर को भी आलोक करके कोई रिटायर्ड ऑफिसर उनको भी सपा ने कैंडिडेट बनाया।
जी।
अब क्या होगा, फोर्थ कैंडिडेट आने से इन तीनों में से कोई कट सकता है,
बिल्कुल,
क्योंकि पार्टी तो उस ऑर्डर प्रेफरेंस दी होगी ना भाई, पहला प्रेफरेंस इनको दो, सेकंड प्रेफरेंस इनको, थर्ड प्रेफरेंस इनको। अगर वो प्रेफरेंशियल वोट चेंज हो जाएगा तो आप सब मान लीजिए जया बच्चन हार जाते हैं तो कितना बड़ा हलचल बचेगा।
जी। केरला में आज सीपीआई ने वायनाड सीट से अपने लिए उम्मीदवार की घोषणा कर दी, वो है एनी राजा। वो काफी इंपॉर्टेंट डिसीजन था सीपीआई का। हम पहले भी अपने शो में चार पांच बार लगातार बात कर चुके हैं कि ऐसी संभावना है और शायद Rahul Gandhi वायनाड सीट को छोड़ सकते हैं। इसके मुतालिक मेरा एक सवाल है सर, कभी यहां से कभी वहां से, Rahul Gandhi की कोई कंस्टिट्यूएंसी है कि नहीं है? अभी वायनाड में जब वो जाते हैं, केरला में जाते हैं, तो कहते हैं कि Wayanad seems to be home for me और मुझे वायनाड से बहुत प्यार है। तो अमेठी में क्या था पंद्रह साल तक?
देखिए राहुल जी के सामने ये सब क्या बोलेंगे वो सोच नहीं रहे, मैं कहाँ से जीत पाऊंगा, वो सबसे बड़ा सवाल है।
जी।
अब क्या है, सोनिया गांधी जी रायबरेली वेकेट कर चुके हैं, राज्यसभा सदस्य बन गए राजस्थान। अब बात क्या है कि अमेठी से दोबारा लड़ने के लिए बहुत रिक्वेस्ट आ रहा है उत्तर प्रदेश Congress नेताओं की तरफ से। ठीक है, उत्तर प्रदेश से लड़ लेंगे, अमेठी से दोबारा ट्राई करेंगे, हो सकता है स्मृति ईरानी को हराने की कोशिश करेंगे, लेकिन सवाल आया है कि उनके लिए एक सेफ सीट चाहिए।
जी।
अब क्या हो गया है, वायनाड पिछले एक साल में उतना सेफ नहीं है जिस तरह पहला था। उसका कारण मैंने पहले ही बताया कि केरल के जो मुख्यमंत्री है, मार्क्सिस्ट नेता पिनराई विजयन, इस बार चाहते हैं कि 2019 में जो जीरो सीट्स मिले थे लेफ्ट फ्रंट के लिए, उसको रिवर्स करना है सिचुएशन।
जी।
तो वायनाड सीट भी वो जम के लड़ना चाहते हैं और सीपीआई को सीट अलॉट किया गया और कहा गया भाई आप किसी तरह Rahul Gandhi को हरवाओ और ये करो। अच्छा, अन्नी राजा जो है हमारे सीपीआई के सेक्रेटरी जो डी राजा है उनके वाइफ है, डी राजा का Rahul Gandhi परिवार से, मतलब सोनिया गांधी परिवार से अच्छा ये है, रिश्ते हैं, तो इसीलिए वो नहीं दिखाना चाहते भाई ये कोई दो हाई प्रोफाइल पर्सनालिटी की लड़ाई है। तो मैं जो सुन रहा हूं कि Rahul Gandhi स्वयं, क्योंकि वायनाड इतना डिफिकल्ट सीट बन गया है, वो स्वयं उसको गुड बाय कर देंगे और हो सकता है अमेठी से लड़े और एक सदर्न स्टेट से लड़े, तेलंगाना या कर्नाटका, जो और सेफ लगता है केरल की तुलना में।
जी। मेरा सवाल बस ये था कि वायनाड को जो अपना घर कहने लगे थे उसको बचाने की कोशिश करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी?
नहीं, आप सही कह रहे हैं, बार बार कॉन्स्टिट्यूएंसी बदलना, केवल कहां से मैं इलेक्ट हूं करके ढूंढते रहना, इस तो फिर तो आखिरी तक आपकी राजनीति आप ढूंढते रह जाओ। अब लेकिन बड़ा सवाल जो आप कह रहे हैं ना, वो सही बात है।
जी।
देखिए, कॉन्स्टिट्यूएंसी और मेंबर, उसके जो रिप्रेजेंटेटिव, उसका एक रिश्ता होते हैं।
जी सर, एक चीज और आती है, हम वापस आते हैं केरला पे, वो हम थोड़ा सा बह गए। केरला में अभी जो अंडरस्टैंडिंग है सीपीआई और Congress के बीच में, या INDIA alliance की बात करें तो वो किस तरीके की अंडरस्टैंडिंग है, और इस अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे अगर आप बता रहे हैं कि पिनराई विजयन एकदम रिवर्स करना चाहते हैं वहां पे रिजल्ट, तो शायद 30-40 सीट के भी लाले पड़ जाएंगे, क्योंकि Congress ने 20 की 20 सीटें जीती थी पिछली बार।
नहीं, पिछले बार नहीं, पिछले बार तो बीस के बीस सीट जीती थी और वहां पे main opposition party Congress front है, तो वो तो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे ना Congress वहां लोकली कर सकता है ना वामपंथी कर सकते हैं।
जी।
तो वहां पे तो बड़ा सीधी सवाल है भाई, हमें तो बैटल करना है, हम दिखा भी नहीं सकते भाई हमारी कोई अंडरस्टैंडिंग है। यही कॉन्ट्रडिक्शन है विपक्ष के अलायंस में, नीरज जी।
जी, जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि पंजाब में कोई अलायंस नहीं है, पंजाब में इंडिपेंडेंटली चुनाव लड़ेंगे, वैसे ही केरला में चुनाव लड़ेंगे, तो फिर Congress की सीधे अभी 55 सीटों से 20 घट जाएंगी तो 35 हो जाएंगी, हम अगर केवल पिछले साल के मुकाबला करें तो।
नहीं नहीं बिल्कुल, देखिए इस बार केरला में बड़ा चैलेंज आ रहा है Congress के लिए।
जी।
और जो देखिए 2019 में सीपीएम को जीरो सीट्स मिली केरला से।
बिल्कुल।
उसके बाद आपने देखा होगा जब 21 में चुनाव हुआ केरल के विधानसभा चुनाव, पिनराई विजयन ने काफी स्ट्रेटेजी बदल दी वहां पे, जिसकी रिजल्ट से वो दोबारा जीत के आ गए, उनको सेकंड टर्म मिल गया था।
जी।
और केरला में जो एक साइकिल है भाई, पार्टी कभी रिपीट नहीं होती है, उस साइकिल को ब्रेक किया पिनराई ने,
जी।
यानी 16 में भी जीते थे और 21 में भी जीते थे।
अगर इन्होंने नॉर्थ इंडिया में या बाकी जगहों पे अपने परफॉर्मेंस नहीं सुधारे और पिछली बार जिस जिन राज्यों में इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया था वहां पे अगर परफॉर्मेंस गिरी तो शायद ये लोएस्ट नंबर होगा।
और
लोएस्ट नंबर आ सकता है। देखिए, मैं बार बार कहता हूँ, Congress को ये अलायंस पार्टनर्स ढूंढने के जगह वो अपने डायरेक्ट फाइट जितने बीजेपी के साथ है वहां पर अपने आप को इम्प्रूव कर लेते, तभी जाके Congress का रिवाइवल की बात आएगी, नहीं तो Congress के लिए दिक्कत है ही, चैलेंज बड़ी क्राइसिस है।
जी, क्या आप मानेंगे कि इनका अपना फायदा कम और इंडिया गठबंधन के बाकी पार्टीज जैसे Aam Aadmi Party या समाजवादी पार्टी या बाकी लोगों का भला हो जाएगा, इनका भला नहीं हो पाएगा?
लगता तो यही है। देखिए, अगर Aam Aadmi Party पंजाब में दरवाजा बंद कर दी, चंडीगढ़ Congress को दे दी और दिल्ली में तीन सीटें दे दी, जब खुद कह रहे थे ये एक के लायक नहीं है,
जी,
तो अब ऐसे देखें, मुझे लगता है कि Congress को थोड़ा इमेज का प्रॉब्लम आ गया था। अगर एक एक करके INDIA alliance छोड़ रहे हैं तो हमारी छवि पर सवाल आ रही है, इसलिए इन्होंने तुरंत एक डील कर ली सबके साथ। वो डील भी कोई डील नहीं है। देखो, जिसका लेकर अभी Congress में आज खुल के अहमद पटेल के जो बेटे हैं फैजल पटेल ओपनली कह रहे हैं भाई गलत हुआ है, आपने भरूच जाके Aam Aadmi Party को दे दिया, जो Congress की एक अच्छी गढ़ बनी मानी जाती है।
जी। सर, आज एक आर्टिकल लिखा था मैंने जिसमें हमने हेडलाइन दी थी कि Rahul Gandhi finally destroys Ahmed Patel's legacy in Bharuch. अब इस पे क्या हुआ कि जितने भी Congress सपोर्टर हैं उन्होंने बवाल काटना चालू कर दिया। सबसे पहले तो वो ये नहीं मानने के लिए तैयार हैं कि भरूच किसी तरीके से अहमद पटेल की लेगेसी भी है। दूसरा जो दलीलें वो देते थे कि चौरासी के इंदिरा गांधी की डेथ के बाद उस लहर में अहमद पटेल वहां से जीत गए, अदरवाइज उसके बाद कभी वहां पे जीते भी नहीं, भले ही वो उनका तीसरा टर्म था। इसमें अब जाकर के समझ में नहीं आ रहा है कि सही कौन है, गलत कौन है।
देखिए, फैजल पटेल का प्रॉब्लम और थोड़ा बड़ा है, Rahul Gandhi के साथ इनका प्रॉब्लम है, क्योंकि जब अहमद पटेल की डेथ हुई थी, Rahul Gandhi उनसे मिले थे जाके, भरूच में जाके मिले थे, उनके गांव में शोक सभा में भी शामिल हुए थे।
जी,
आ, राहुल जी का बार बार मैं सुन रहा हूँ Congress पार्टी सोर्सेस से, बार बार यही सवाल था कि जो अहमद पटेल जिस तरह रिसोर्सेज मैनेज किए Congress पार्टी के, उसकी जानकारी क्या इनको है, क्या परिवार को कुछ पता है कि कहाँ कुछ बड़े बड़े रिसोर्सेज कहाँ रखे हैं, रखे गए। लेकिन परिवार ने कह दिया था राहुल जी को, भाई हमें इसके बारे में कुछ पता नहीं था कि अहमद पटेल वैसे बड़े सिक्रेटिव पर्सनालिटी थे, तो उनका कहना था भाई हमें तो कुछ पता ही नहीं गया। ऐसा ही मैंने सुना है जगन मोहन रेड्डी के साथ भी हुआ।
जी।
जब राजशेखर रेड्डी का डेथ के बाद जगन से पूछा गया, सोनिया ने पूछा भाई कहाँ है ये सब, बोले हमें कोई पता ही नहीं है। वो गए तो उनके साथ ये रहस्य भी चला गया, जिसको उसके बाद ही जगन और राहुल का रिश्ता खराब हुआ, या फैजल का राहुल का रिश्ता भी खराब इसीलिए हुआ है।
सर, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, good night.